Good morning children. आगे बढ़ने से पहले let us revise हमने पिछले वीडियो में क्या क्या पढ़ा था। हमने पढ़ा था ऑक्यूपेशन के बारे में, जहाँ पे हमने ये जाना था कि फिशिंग और हंटिंग है main occupation for the people living in Greenland. फिर हमने जाना था कि पॉपुलेशन जो कि Greenland में वर्ल्ड्स लोएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी है और ज़्यादातर लोग कोस्ट लाइंस में रहते हैं with nearly one quarter of the population जो कि रहता है कैपिटल सिटी ऑफ नूक में। फिर नेचुरल रिसोर्सेज में हमने ये जाना था कि Greenland रिच है in minerals like lead, zinc, gold, copper और यूरेनियम में। और जो इकोनॉमी है, जो कंट्री की जो इकोनॉमी है, Greenland की जो इकोनॉमी है, वो डिपेंड करती है fishing industry and fish export के ऊपर। और जिंक एंड लेड भी एक्सपोर्ट किए जाते हैं, यानी कि दूसरे दूसरे कंट्रीज़ में भेजे जाते हैं। फिर ट्रांसपोर्ट में हमने ये जाना था कि स्लेजेस जो कि ड्रॉन होते हैं, यानी कि जो खींचे जाते हैं हस्कीज़ या फिर रेनडियर्स के द्वारा, वो ही एक कॉमन मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है for travelling from one place to another. और कायक एक स्मॉल नैरो बोट होती है जो कि बनी हुई होती है वुड और सील स्किन से, जिसका यूज़ फिशिंग के लिए किया जाता है। और कोस्टल एरियाज़ में रोड्स भी कंस्ट्रक्टेड किए गए हैं, मोटर व्हीकल्स और मॉडर्न मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन का भी यूज़ किया जाता है। आज हम पढ़ेंगे लाइफ ऑफ पीपल के बारे में। तो इसमें हम जानेंगे कि जो नेटिव जो होते हैं, यानी कि जो Greenland के रहने वाले लोग होते हैं, उनको इन्यूट या फिर एस्किमोज बोलते हैं। वो शॉर्ट होते हैं और शॉर्ट इन हाइट होते हैं और उनके फ्लैट फेसेस होते हैं और नैरो ब्लैक आइज़ होते हैं। और वो हमेशा एक चीयरफुल फेस उनका रहता है और बहुत ही टफ लोग होते हैं। और अपने आप को कोल्ड वेदर से बचाने के लिए मेन, वुमेन और चिल्ड्रन क्लोथ्स पहनते हैं जो कि बने हुए होते हैं सील स्किन से। और जो जैकेट भी बने हुए होते हैं वो फर फर्स के बने हुए होते हैं, जिनमें हुडी होती है अटैच टू it, जो कि कवर करते हैं उनके हेड को, जिसे कहा जाता है पार्का। जैसा कि हम इस फिगर में देख सकते हैं, उनके जैकेट्स के साथ एक हेड कवर अटैच है जिसे हुड कहा जाता है। और वो डबल ट्राउज़र्स पहनते हैं, ग्लव्स पहनते हैं और हाई बूट्स जो कि बने हुए होते हैं सील स्किन से। और जो इन्यूट्स जो रहते हैं वो एक्सट्रीम वो रहते हैं एक्सट्रीम नॉर्थ में और वो रहते हैं स्नो हाउसेस में, जिन्हें इग्लूज़ भी बोला जाता है। इग्लूज़ बने हुए होते हैं स्लैब्स ऑफ आइस के द्वारा और ये एक डोम शेप्ड के होते हैं और एक सिंगल ओपनिंग होती है फॉर स्मोक या फिर हॉट एयर को पास करने के लिए, जैसा कि हम इस इमेज में देख सकते हैं। इग्लू एक सिंगल सा एक ओपनिंग है जिसके द्वारा स्मोक या हॉट एयर पास कर सके।
जिससे कि जो हाउस है वो वार्म रह सके और फ्लोर को कवर किया जाता है स्किन्स ऑफ एनिमल्स और फर्स के द्वारा। और समर्स में ये लोग टेंट्स में रहते हैं जिन्हें टॉपिक्स भी बोला जाता है। ये टेंट बने हुए होते हैं एनिमल स्किन्स के द्वारा और इन्हीं डेज़ में ज़्यादातर लोग रहते हैं पक्का हाउसेस में। आई मीन आजकल के डेज़ में कंपेयर टू आजकल के डेज़ में ज़्यादातर लोग रहते हैं पक्का हाउसेस में जो बने हुए होते हैं वुड या फिर स्टोन के द्वारा। इन्यूट्स यानी कि जो Greenland के लोग होते हैं उनको इन्यूट्स या फिर एस्किमोज बोला जाता है। वो बर्न करते हैं फैट ऑफ सील्स और वेल्स एज अ फ्यूल के तौर पे और वो यूज़ करते हैं स्किन ऑफ एनिमल्स जिससे कि वो क्लोथिंग प्रिपेयर कर सके, टेंट्स बना सके या फिर फ्लोर्स अपने हाउसेस के फ्लोर्स को कवर कर सके। और जो हंटर्स होते हैं, जो Greenland के लोग होते हैं वो काफ़ी स्किलफुल हंटर्स होते हैं, मतलब वो हंटिंग बहुत अच्छे से कर पाते हैं। और अर्लियर पहले लोग हंट करते थे walrus, seals, whales, polar bears, muskox, जो कि बाउस या फिर हारपून्स के द्वारा ये इस तरीके के इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करते थे हंटिंग के लिए। और आजकल ग्रीन Greenland के लोग राइफल्स का इस्तेमाल करते हैं हंटिंग के लिए। और जो सील स्विम करते हैं अंडर the ice, वो एक होल बनाते हैं आइस में जिससे कि वो सांस ले सके। और एस्किमोज वेट करते हैं इन्हीं सील्स को बाहर आने के लिए होल्स के द्वारा ताकि वो ब्रीथ कर सके। और उसी टाइम पर वो देखते ही उनको मारते हैं यानी कि किल करते हैं सील्स को। सो स्टूडेंट्स, आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने पढ़ा लाइफ ऑफ पीपल यानी कि Greenland के लोगों के बारे में पढ़ा। जो Greenland के लोग होते हैं उनको इन्यूट या फिर एस्किमोज बोला जाता है। ये शॉर्ट होते हैं और उनके फेसेस फ्लैट होते हैं और नैरो ब्लैक आइज होते हैं। पर ये लोग काफ़ी चेयरफुल रहते हैं यानी कि हंसमुख रहते हैं और बहुत ही टफ लोग होते हैं। और अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए कोल्ड वेदर से मेन, वुमेन और चिल्ड्रन वेयर करते हैं क्लोथ्स जो कि बने हुए होते हैं सील स्किन से या फिर फर से। और उनके जैकेट भी फर से बने हुए होते हैं जिनमें हुड रहता है जो अटैच रहता है कवर टू, जिससे कि वो अपने हेड को कवर कर सके, जिसे पारका बोला जाता है। और इन्यूट्स रहते हैं एक्सट्रीम नॉर्थ में स्नो हाउसेज में जिसे इग्लूज बोला जाता है। इग्लूज बने हुए होते हैं स्लैब ऑफ आइस से और वो डोम शेप्ड के होते हैं और एक सिंगल ओपनिंग होती है स्मोक और हॉट एयर पास करने के लिए जिससे कि घर वार्म रह सके। और उनके फ्लोर को, अपने घरों के फ्लोर को वो कवर करते हैं स्किन ऑफ एनिमल्स और फर से। और समर्स में वो टेंट्स में रहते हैं जिसे टाउपिक्स भी बोला जाता है।
इन्यूट्स बर्न करते हैं फैट ऑफ सील्स या फिर वेल्स को, वेल्स एज अ फ्यूल, और वो यूज़ करते हैं skin of animals as cloth और या तो टेंट बनाने के लिए या फिर उनके हाउसेस के फ्लोर्स को कवर करने के लिए। So students, this is the end for today's learning video. Please go through this video. Thank you.